क्या आप एक सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर लेना चाहते हैं under fifteen thousand rupees? Good. क्या आपको पता है कि कौन से ब्रांड का रेफ्रिजरेटर बेस्ट है जो मैक्सिमम स्पेस के साथ आए और कम से कम इलेक्ट्रिसिटी यूज करे? और क्या आपको पता है कि ब्रांड्स आपको कहां मिसलीड करते हैं? Don't worry, इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। हेलो दोस्तों, welcome to my channel V M one. मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा best refrigerators under fifteen thousand rupees. एक रेसिडेंशियल फ्लैट लेते समय हमें सुपर और कारपेट एरिया से डील करना पड़ता है, कुछ उसी तरह एक रेफ्रिजरेटर लेते समय हमें ग्रॉस और नेट कैपेसिटी से डील करना पड़ता है। आप रेफ्रिजरेटर तो लेते हैं एक सौ नब्बे लीटर्स का, लेकिन उसमें नेट कैपेसिटी आपको मिलती है एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी लीटर्स की। मुझे यह पता चला अपनी लाइव टेस्टिंग करते समय। देखिए,
जो स्टोरेज आएगी वो आएगी स्टोरेज के एक सौ दस लीटर का ये है
एक सौ दस लीटर का फ्रीजर है।
फ्रीजर है और दो सौ तिरासी लीटर का रेफ्रिजरेटर है।
अच्छा,
वन थर्ड अप्रॉक्स आ जाता है जाकर के।
वन थर्ड नहीं, वन थर्ड कम हो जाता है, मतलब टू थर्ड आ जाता है।
हाँ, वह अप्रॉक्स वही होगा।
अच्छा ठीक है, मतलब ये ग्रॉस कैपेसिटी पे होते हैं। ठीक ठीक है,
इसी तरह से ग्रॉस में एक ये मॉडल आता है,
ये भी दिखा दो एक बार, इसमें और इसमें कितना फर्क है ये देखना है बस मुझे।
दस लीटर की कैपेसिटी का फर्क आता है।
दस लीटर की अंदर की
हाँ जी, टोटल में दस दस लीटर का है।
टोटल ग्रॉस दस लीटर।
इसमें ये नीचे रैक नहीं आती है, देखिए
अच्छा, इसमें ये रैक नहीं है, इसमें ये रैक है बस।
रैक है इसमें, एक ये ऊपर रैक नहीं आती है, उसमें है ऊपर।
अच्छा, ये रहा रैक, हाँ, और एक ये रहा रैक। ओके, तो ये बेसिकली ये फर्क है। और फोर स्टार है, वो थ्री स्टार है।
हाँ जी, with hygiene fresh
hygiene fresh जो तो सब्जियों के लिए है या फिर बाकी सब चीज़ों के लिए?
ये बा, बाकी सब चीज़ों के लिए इसमें ये कार्बन सिस्टम लगा रखा है, उसमें लग के नहीं आता ये।
अच्छा, भाई साहब का कहना है थर्टी परसेंट तक कम, यानी दो सौ लीटर्स के फ्रिज पे आपको अप्रोक्सीमेटली एक सौ साठ लीटर्स तक की नेट कैपेसिटी मिलती है, या फिर फ्रीजर सेक्शन की प्रपोर्शन बढ़ा दी जाती है जिससे आप एक बड़े साइज का रेफ्रिजरेटर लेने के लिए मजबूर हो जाएं। बट don't worry, इस वीडियो के अंदर जो भी रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स होंगे उनकी सही प्रपोर्शन होगी और नब्बे परसेंट तक की नेट कैपेसिटी होगी। मेरी आज की लिस्ट में सिर्फ डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर्स होंगे जिनमें कोई फैन यूज नहीं होता कूलिंग में। ये एक नेचुरल कन्वेक्शन प्रोसेस से कूलिंग करते हैं और इसके अंदर आपको मैनुअल डिफ्रॉस्टिंग करनी पड़ेगी हर वीक। इन सभी रेफ्रिजरेटर्स की जो पावर कंजम्पशन मैं बताऊंगा वो एनुअल पावर कंजम्पशन होगी और इन सभी रेफ्रिजरेटर्स पे आपको वन ईयर की वारंटी मिलेगी प्रोडक्ट पे और टेन इयर्स की कंप्रेसर पे।
एक और पॉइंट जो आपको ध्यान रखना चाहिए वो है इंसुलेशन। जितनी अच्छी रेफ्रिजरेटर की इंसुलेशन होगी उतना ही अच्छा वो कूलिंग करेगा और बाहर उतने ही कम हीट थ्रो करेगा। आप ध्यान रखें ना रखें, लेकिन इस लिस्ट में सभी रेफ्रिजरेटर्स बहुत अच्छी इंसुलेशन के साथ आते हैं। एंड एज ऑलवेज दोस्तों, आपको मिलेगा sponsored free content and no brand advertisement, और बदले में मैं आपसे चाहूंगा सिर्फ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Best refrigerators under fifteen thousand की मेरी लिस्ट में नंबर फाइव पे आता है हायर का वन नाइंटी फाइव लीटर्स का मॉडल। ये मॉडल आता है फोर स्टार रेटिंग और वन थर्टी यूनिट्स की कंजम्पशन के साथ और इसकी नेट कैपेसिटी है वन एटी एट लीटर्स। इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको one hour icing technology, toughened glass shelves, separate fruit box, P U F insulation और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन मिलेगा। इस रेफ्रिजरेटर का एक पावरफुल कंप्रेसर है और डिसेंट बिल्ड क्वालिटी है, लेकिन टेम्परेचर कंट्रोल आपको इस रेफ्रिजरेटर में नहीं मिलेगा। लेकिन जो लोग बजट में एक रेफ्रिजरेटर लेना चाहते हैं, this is a very nice pick in twelve thousand five hundred rupees. लेकिन हायर की सर्विस और नेटवर्क हर सिटी में अवेलेबल नहीं है, इसको सोच के आप अपना डिसीजन लीजिएगा। बेस्ट रेफ्रिजरेटर्स की मेरी लिस्ट में नंबर फोर पे आता है सैमसंग का वन नाइंटी एट लीटर्स का मॉडल। ये मॉडल आता है फोर स्टार रेटिंग और वन थर्टी वन यूनिट्स की कंजम्पशन के साथ और इसकी एक्चुअल नेट कैपेसिटी है वन एटी एट लीटर्स। ये मॉडल आता है डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ, जिसे आप अपने घर के इन्वर्टर पे चला सकते हैं, सोलर एनर्जी पे भी चला सकते हैं और ये आता है स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ। इस मॉडल में आपको टफन ग्लास शेल्फ्स और बेस स्टैंड विद ड्रॉर मिलेगा। ये रेफ्रिजरेटर सोलर एनर्जी पे काम करता है, that's a wonderful thing, लेकिन इसकी ऑनलाइन कॉस्ट सेवनटीन थाउजेंड रुपीज थोड़ी सी ज्यादा है। ऑफलाइन आप इसे फिफ्टीन से सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज के अंदर खरीद पाएंगे। Best refrigerators under fifteen thousand rupees की मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे आता है वर्लपूल का वन नाइंटी लीटर्स का मॉडल। ये मॉडल आता है फोर स्टार रेटिंग और वन थर्टी टू यूनिट्स की कंजम्पशन के साथ और इसकी नेट कैपेसिटी है वन एटी टू लीटर्स। ये मॉडल काम करता है इंटेलिसेंस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे और आप इसे अपने घर के इन्वर्टर पे भी चला सकते हैं। और अगर आपके पास इन्वर्टर नहीं है, don't worry, नौ घंटे तक ये कूलिंग बनाए रखेगा बिजली जाने के बाद भी। इस मॉडल के अंदर आपको स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन मिलेगा, टफन ग्लास शेल्फ्स मिलेंगी, वन बटन डिफ्रॉस्टिंग मिलेगी और ये आता है बेस स्टैंड विद ड्रॉर के साथ। इस मॉडल में आपको कई फीचर्स मिलते हैं, डोर लॉक भी मिलता है, लेकिन अगर मैं निट पिक करूं तो इसे आप सोलर एनर्जी पे नहीं चला सकते, वही इसका एक कॉन है। इस मॉडल को आप खरीद पाएंगे fourteen thousand five hundred rupees में।
Best refrigerator under fifteen thousand की मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आता है एल जी का एक सौ नब्बे लीटर्स का मॉडल। ये मॉडल आता है फोर स्टार रेटिंग और एक सौ इकतीस यूनिट्स की कंजम्पशन के साथ और इसकी नेट कैपेसिटी है एक सौ बयासी लीटर्स। इस मॉडल के अंदर आपको स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर मिलता है जो कि आपके घर के इन्वर्टर पे भी काम करेगा, सोलर पावर पे भी काम करेगा और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन भी देगा। इस मॉडल में आती हैं टफन ग्लास शेल्फ्स और ये देता है बेस स्टैंड विद ड्रॉर। ये एक एनर्जी एफिशिएंट रेफ्रिजरेटर है जो आपकी घर की पावर, इन्वर्टर पावर या सोलर पावर पे भी काम करेगा और इस मॉडल में मुझे कोई खास कमी नहीं दिखी। इस मॉडल को आप खरीद पाएंगे fifteen thousand five hundred rupees में। Best refrigerators under fifteen thousand की मेरी लिस्ट में नंबर वन पे आता है the most underrated Godrej का एक सौ नब्बे लीटर्स का मॉडल। ये मॉडल आता है फाइव स्टार रेटिंग और एक सौ चार यूनिट्स की एनुअल कंजम्पशन के साथ। इस मॉडल की नेट कैपेसिटी है एक सौ बयासी लीटर्स। ये मॉडल आता है एडवांस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ और ये आपके घर के इन्वर्टर पे भी चलेगा और आपको स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन भी देगा। इस मॉडल के अंदर आपको एंटी ड्रिप चिलर टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी जो डीफ्रॉस्टिंग में बहुत मदद करेगी। इस मॉडल में आपको बीस लीटर्स का वेजिटेबल बॉक्स मिलता है जो गोदरेज के हिसाब से सेगमेंट का लार्जेस्ट है। इसमें आपको टफन ग्लास शेल्फ्स और बेस स्टैंड विद ड्रॉर भी मिलता है। इस मॉडल की वेजिटेबल और चिलर ट्रे वाकई काफी बड़ी है और गोदरेज का क्लेम बिल्कुल सही है। और इस fifteen thousand five hundred rupees के रेफ्रिजरेटर के अंदर मैं कोई कॉन नहीं ढूंढ पाया। इन सभी प्रोडक्ट्स के डायरेक्ट सेलर लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, जिससे आप डायरेक्टली ब्रांड से इन प्रोडक्ट्स को खरीद सकते हैं। और खरीदने के बाद मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने कौन सा प्रोडक्ट खरीदा और क्यों, और ये भी बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ूंगा भी और कोशिश करके सभी के जवाब भी दूंगा। और मैं आपको मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.